हेलो फ्रेंद्स स्वाधत है आप सभी नहों का हमारे यूटूब चैनल इजी स्टेप्स टेक्नोलोजिस में दोस्तों पीछपी सीरीज का यह हमारा सेकेंड टूटोरियल है इस टूटोरियल में हम सेखेंगे कि पीछपी की कोडिंग को हम कैसे स्टार्ट कर सकते हैं ठीक है औ हमें पीछपी की कोडिंग करने के लिए कुछ सब्ट्रेस्ट की रिक्वार्मेंट होती है ठीक है जो कि मैंने अपने पिसले वीडियो में इसको मेंसन किया हुआ है अगर आपने वो वीडियो नहीं दिखा तो जाके आप उस वीडियो को एक बार चेकाउट कर लेजी ठीक ह कि यूज किये होंगे अगर नहीं किया है तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि कभी भी हम किसी भी प्रोग्रामिंग लेंग में इसको जब यूज करते हैं ठीक है तो सबसे पहले हमारा काम क्या होता है कि उसका एक फाइल बनाना पुरता है ठीक है जैसे अगर आप बनाना पड़ता है ठीक है तो यह फाइल हम बनाएंगे कैसे और क्या कैसे पचानेंगे यह पीछपी की फाइल है तो मैं आपको बता हूँ फाइल का नाम जो होगा ना आप कुछ भी रखो कोई मेटर नहीं करता बट जो उसका एक्स्टेंसन होता है ठीक है जो लास्ट के अगर आप PHP में कोडिंग करना चाहते हो तो ठीक है तो यह तो हो गया फाइल बनाने का सिनारियो की कैसे इसमें फाइल बनेंगे इसके बाद अगर हम बात करें कि इसका जो बेसिक सिंटेक्स होता है मैं तब कैसे हम लिख सकते हैं यानि कि फाइल तो बन गई फाइल के परता है उसके नीचे हम उसको क्लोज करते हैं क्वेश्चन मार्क और ग्रेटर दिन सिंबल के साथ ठीक है और उसके बीच में जो डॉट डॉट आपको अभी स्क्रीन पर दिख रहा है तो वो क्या है कि हमारे जितने भी कोडिंग के जो भी स्टेटमेंट होंगे जितने भी के-मारे पास बर यतने भी लान की कोडिंग करना चाते है इस हम इस के अंदर को पड़ता है चलते हैं देखो PHP एक server side language है जो कि मैंने पहले ही बता दिया है ठीक है तो इसके लिए हमें server की जोद पढ़ती है तो मैंने इसमे jam server install कर रखा है और जो कि मैंने d drive में install किया आप चाहे है तो किसी भी drive में इसको install कर सकते हो कोई restriction नहीं है कि डी में रहेगा ठीक है तो जैसे ही हम jam के अंदर जाएंगे न वहाँ पर आपको एक folder मिलेगा jam के अंदर आपको hd-docs नाम का एक folder मिलता है तो जो भी हम php की coding करते हैं जो भी website वगरे बनाते हैं तो हम इसी के अंदर इसको रखते है ठीक है तो मैंने एक folder बनाया हुआ है आप को दिखाने के लिए मैं इस folder को delete कर दे रहा हूँ ठीक है मैं फिर से इसको बना दे रहा हूँ ताकि आपको कोई confusion ना रहा ठीक है प्यस्पी क्यूटो रियर्स के नाम से हमने फोल्डर बनाया ठीक है और इस folder को मैं क्या करता हूँ न वी एस कोड में इसकी इस पर राइट क्लिक करूँगा ओपन विद बीएस कोड आ गया अब मैं क्या कर रहा हूँ इसको विएस कोड म यह आपका open हो गया है ठीक है इसमें यह आ रहा है इसको हम don't save करता है अब हम क्या करते हैं इसमें एक file बनाएंगा ठीक है जैसा कि मैंने बोला कि file का नाम आप कुछ भी रख सकते हो ठीक है मैं इसको index ही रख जाना हो ठीक है और उसके बाद हमें क्या करना पदा है last में PHP ल लिख होगे तो js लिख होगे HTML होगा यहां पर HTML लिखना पड़ेगा dot HTML ठीक है तो उसके बाद हम next आते हैं यह हमारा PHP का basic syntax होगे मतलब जो हमारा इस ही के अंदर हम PHP की सारी coding करने वाला है तो मैं यहां पर print statement लिखता हूं जिससे कि मैं कुछ लिख के उसको print करवाना चाहता हूं जिससे कि हम देख पहेंगे कि हमारा PHP वो successfully काम कर रहा कि नहीं कर रहा हूं ठीक है तो मैं यहां पर echo करवाता हूं और यहां पर मैं लिखता हूं hello hello all यह हमारा समझो कि एक statement है इसको मैं print कर रहा हूं चाहता हूं तो echo जो होता है वो किसी भी statement को print करवाने के लिए होता है ठीक है वो आपको ठीक है और उसके बाद से आपने जो एश्टी डॉक्स के अंदर जो फोल्डर बनाया ना उस फोल्डर का नाम लिखना पड़ेगा तो क्या था हमारा प्येश्पी लिखते हैं यहीं न हम इसको लिखते हैं अभी तो मैंने इंडेक्स लिखने का फैदा क्या होता है न और अगर हम कहीं और बिख और नाम देते हैं तो फाइल अब की रन नहीं रहा है कि यह साइ़ाप को टी को प्रॉटिंग को रन करना होता है तो हमें उस समय जैंप सरफर को स्टाइट करना परता है टीक Latino यहां एक बार पर मैंने में सबर्फ पर याप जैप जाकर हो सकते हूं वह पर मिल जाएगा मेरा यहां पर आ रहा है तो मैं इसको एक बार स्टार्ट करता हूं ठीक है अभी यहां पर एक control panel खुल गया ठीक है और हमें क्या करना परता है का पाची server इसके बाद से यह माइस्कुल डेटावेस समाया स्टार्ट करना पड़ता है तो ऐसे में यह दोनों चीजे हमारी स्टार्ट हो चुकी है और अगर मैं इसको एक बार रिफ्रेस्ट करो देखो यह आ भी गया है तो अब क्या है कि आपने जो यहां पे कोड किया वह सारी चीजे यह आपको क्या है इस ब्राजर पे दिख रही है यानिकि जो सर्वर है आपका सक्सच्फूली रन हो चुका है हो अपक्षब की कोडिंग को आप देख सकते हैं आप कुछी भी लिख सकते हैं यहां पर ठीक है मैं अपना अगर मैं यहां पर यह ती लिख दूं तो यह भी आ करेंगे तो देखो आ गया ना तो यह सारी चीज़े होती है यह हमारा पीश्पी का फाइदा क्या है पीश्पी को हम HTML के बीच में या फिर कहें भी हम दिख सकते हैं आप समझो कि यह जो statement मैंने क्या कि इसको control एक्स कर दिया ठीक है और यहां पर मैं चाहता हूं कि यह एक है इसके अंदर मैं जाता हूं इसको पेश्ट कर देता हूं जो भी मेरी कोडिंग थी अब यह क्या है बोडी के अंदर अब दिखते हैं कि एक्सली जो होता है वह हमारा में हेडिंग होता मैं तो सबसे बड़ा हेडिंग होता है ठीक है है एस्टीमल की भासन अगर कहा जाए तो तो दख़िए हमें बद बड़ा यही चीज़ आपको आ गया यानि कि हम ने हैं पर काम कर लोड़डी काम कर रहा ठीक है तो इस तरह से हम पेश्पी की कोड़िंग को स्टार्ट कर सकते हैं और आप पेश्पी कोछ हेएं बोडी में लिखो हैड्मी लिखो कहें झाल झाल